नमस्ते फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Rasoi Seema ki में। आज Rasoi Seema ki में बन रहा है सालों साल चलने वाला, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगने वाला कच्ची कैरी का अचार। अच्छी बड़ी बड़ी सी आठ कैरी ली हैं मैंने और ग्राम्स में नापें तो ये वन के जी कैरी हैं। और ये इतनी अच्छी कैरी है कि मुझे तो इन्हें देख के ही मन करा कि चलो इनका तो अचार बनाते हैं। कैरी को मैंने धुल के ले लिया है, बढ़िया कपड़े से पोंछ लिया है, पानी को सारा हटा दिया है। कल से मैंने इन्हें 24 घंटे के लिए पानी में डुबा के रखा था। सारी कैरी को बढ़िया से काट लेंगे और इसके पीसेस आप आपके हिसाब से रख सकते हैं, छोटे बड़े जैसे आपको पसंद हो। मैंने सारी कैरियों को काट लिया है और इसके पीसेस से देखिए मैंने इसकी अंदर की जो बीजे रहती हैं ना, वो जारी सी पड़ जाती है, उसे निकाल दिया है मैंने। आपको रखना हो तो रख सकते हैं, वैसे चाकू से नहीं कटता इसलिए मैंने ऊपर ऊपर का पार्ट ले लिया है और अंदर का हटा दिया है। सारी कैरियों को अब एक बड़े बाउल में ट्रांसफ़र करेंगे। अब इन कैरियों में हम और ज़्यादा कुछ नहीं डालेंगे, सिर्फ हल्दी और नमक डाल के इन्हें हम चार से पाँच घंटे के लिए रख देंगे। एक से डेढ़ चम्मच के करीब नमक डाल रही हूँ और एक से डेढ़ चम्मच ही हम इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे। हमें इसे धूप में सुखाने की भी कोई ज़रूरत नहीं पड़ती और फिर भी बहुत लंबे टाइम तक चलता है ये अचार। नमक डालने से क्या होगा, जो हमारी कैरी के अंदर एक्स्ट्रा पानी रहता है ना, वो निकल जाता है सारा, और हल्दी डालने से इसमें कलर बहुत बढ़िया आता है। कैरियों को थोड़ा सा टॉस कर लेंगे तो दोनों चीज़ें इनमें बढ़िया से मिल जाएं। सारी चीज़ों को मैंने मिला लिया है इनमें, तो अब इन्हें हम ढककर रखेंगे चार से पाँच घंटे के लिए। अगर आपके पास टाइम हो तो आप इन्हें ओवरनाइट भी रख सकते हैं। मैंने इन कैरियों को पाँच घंटे के करीब रख दिया था, तो ये देखिए इनमें कितना सारा पानी निकल आया है। एक बार और हम इन कैरियों को टॉस कर लेंगे थोड़ा सा। अब इनमें जो एक्स्ट्रा पानी है इसको हमें निकालना है, तो एक छलनी ली है मैंने, उसमें सारी कैरियों को ट्रांसफ़र कर देंगे, इसलिए इन कैरियों का सारा एक्स्ट्रा पानी निकल जाए। बस छलनी को साइड हटाएंगे और ये देखिए इतना सारा पानी निकल गया। इसकी हमें ज़रूरत नहीं है, इसे हम साइड हटा देंगे। हमारी कैरी बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गई है और कितना अच्छा इन पर कलर आया है। चलिए तो फिर इन्हें अब सुखा लेते हैं। एक किचन टॉवल लिया है मैंने, उस पर सारी कैरियों को हम फैला देंगे और इन्हें धूप में सुखाने की कोई ज़रूरत नहीं है। एक से डेढ़ घंटे के लिए मैं इन्हें पंखा में सुखा रही हूँ। हमारी कैरियाँ बढ़िया से सूख रही हैं जब तक हम मसाले की तैयारी कर लेंगे। मसाला बनाने के लिए मैंने एक कढ़ाई ली है। अब इसमें हम दो चम्मच मेथी दाना ले रहे हैं। मेथी हमारी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद रहती है, इसलिए आप खूब सारी डालें। दो छोटा चम्मच हम इसमें राई डाल रहे हैं, काली वाली है, इससे बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है, उतना अच्छा वो पीली वाली होती है ना, उससे नहीं आता। एक से डेढ़ चम्मच हम मोटी वाली सौंफ ले रहे हैं। थोड़ी देर हम लो फ्लेम पर इन तीनों चीज़ों को भून लेंगे।
मसालों को हम ऐसे भून लेते हैं ना तो और ज़्यादा टेस्ट बढ़ जाता है हमारे अचार का। अभी मसालों का थोड़ा कलर चेंज हुआ है, ज़्यादा नहीं हुआ, थोड़ा कसर बाकी है इन्हें सिकने में। तो यहीं पे मैं एक चम्मच अब जीरा डाल रही हूँ। जीरा बहुत जल्दी भुन जाता है, इसलिए मैं बाद में डाल रही हूँ। तीस से पैंतीस सेकंड के लिए हम जीरे को भी भून लेंगे इन मसालों के साथ में। आप इस कच्ची कैरी के अचार की वीडियो को पूरा देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना, तभी तो आप भी एक परफेक्ट अचार बनाकर तैयार करोगे। मसाले हमारे बढ़िया से भुन गए हैं तो गैस को बंद करेंगे और एक चम्मच मैं इसमें काली मिर्ची डाल रही हूँ। थोड़ी सी हमारी कढ़ाई गर्म है ना तो ये इसी में भुन जाएँगी। काली मिर्ची भी हमारी बढ़िया से भुन गई है तो अब इन्हें हम ठंडा होने देंगे तो एक प्लेट में सारे मसाले को निकाल लेंगे। मसालों को ठंडा होने देंगे, बाद में इनको हम पीसेंगे। तो पहले हम ऑयल को गर्म कर लेते हैं। एक कढ़ाई में मैंने 250 ग्राम सरसों का ऑयल लिया है। सरसों के ऑयल से बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है। आप तो हमेशा अचार में सरसों का ही ऑयल डालें। सरसों के ऑयल को हम अच्छा धुआंधार गर्म होने तक गर्म कर लेंगे। और ये देखिए, इसके ऊपर से धुआँ निकलने लगा है तो हमारा ऑयल गर्म हो गया है। बस गैस को यहीं पे बंद कर देंगे। ऑयल हमारा थोड़ा ठंडा हुआ है, अभी ज़्यादा नहीं हुआ तो इसी समय हम इसमें हींग डालेंगे। ऑयल को पूरी तरीके से ठंडा होने देंगे और इधर हमारा मसाला भी बढ़िया से ठंडा हो गया, इसे हम छू रहे हैं तो बढ़िया से ठंडा हो गया। मैंने एक मिक्सी का जार लिया है, अब सारे मसाले को उसमें डाल देंगे और इसको हम दरदरा पीस के तैयार करेंगे। मिक्सी को थोड़ा रुक रुक के चलाएँगे और पीसेंगे, एक साथ लगातार चलाते हुए नहीं पीसेंगे इसको। चलिए तो मसाले को देख लेते हैं और ये देखिए मैंने बिल्कुल दरदरा सा मसाला पीस लिया है, बारीक नहीं पीसा, बहुत बढ़िया हमारा मसाला पिसा है। तो अब इसका हम अचार बनाते हैं। मैंने मिक्सिंग बोल ले लिया है और सारे मसाले को हम इसी में डाल देंगे। आप तो इसी मेजरमेंट से बनाएँ क्योंकि मेरा परफेक्ट मेजरमेंट है, मैंने वन के जी कैरी के लिए बनाया है ये मसाला। दो चम्मच हम कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर डाल रहे हैं एक परफेक्ट कलर के लिए। दो चम्मच हम इसमें नमक डाल रहे हैं और हम नमक पहले भी डाल चुके हैं, लेकिन आम के अचार में या कोई सा भी अचार हो ना, उसमें नमक थोड़ा ज़्यादा ही पड़ता है, उससे हमारा अचार थोड़ा लंबे समय तक ख़राब नहीं होता, बिल्कुल अच्छा रखा रहता है, इसलिए हम नमक थोड़ा ज़्यादा ही डालेंगे। अब जो हमने ऑयल गरम करके रखा था ना हींग वाला, उसे यहीं पे डाल देंगे, वो बढ़िया से ठंडा हो गया है और सारे मसालों के साथ में इसे बढ़िया से मिलाएँगे। ऑयल को मैंने बढ़िया से मिला लिया है मसालों में, तो बस इसमें अब हम एक चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। आम के अचार में हम खूब सारी हल्दी डालते हैं ना, तो इसके खाने के बहुत ज़्यादा फ़ायदे बढ़ जाते हैं आम के अचार के। हल्दी को मसाले में मिलाएँगे और इसमें अब हम कुछ नहीं डालेंगे। जो हमने कैरी रखी थी ना, हमारी पंखे के नीचे सूख रही थी, तो वो अच्छे से सूख गई हैं, तो सारी कैरियों को हम यहीं डाल देंगे और हमारी कैरी बहुत बढ़िया से सूख गई हैं। मैंने पहले भी आपके साथ अचार की रेसिपी शेयर की है, तो आप उसे भी देख लेना।
मेरे चैनल पर। अगर आपको वो तरीका पसंद आए ना तो आप वैसे भी बना सकते हैं अचार को। ये देखिए हमारे अचार का कितना अच्छा कलर आया है, जो हमने लाल मिर्ची का इस्तेमाल किया है, उससे हल्दी पाउडर, सारे मसाले बिल्कुल परफेक्ट हैं तो बहुत बढ़िया कलर आया है हमारे अचार में। और ये Aam ka Achar देखने में इतना अच्छा लग रहा है ना, उससे कई ज़्यादा अच्छा ये खाने में बना है तो आप ऐसे ही ज़रूर बना कर देख लेना। चलिए तो तैयार है हमारा सुपर सुपर टेस्टी लगने वाला कच्चे Aam ka Achar. तो इसे अब हम एक जार में भर लेंगे। मैंने अचार को भरने के लिए कांच का जार लिया है। अगर आप कांच के में भरना चाहें तो उसमें भरें, नहीं तो आप सेरेमिक के में भी भर सकते हैं। और इसको मैंने बढ़िया से धुल के सुखा के ले लिया है। इसके अंदर पानी बिल्कुल भी नहीं है। अब इसमें हम अचार को स्टोर करके रखेंगे। इसके अंदर जितना आएगा उतना हम अचार को इसके अंदर भर देंगे। अचार को मैंने जार के अंदर बढ़िया से भर दिया है। अब इसमें हम आधा कप ऑयल और डालेंगे। ऑयल हमारे अचार के अंदर इतना होना चाहिए कि जो पीसेस हैं ना हमारे कैरी के, वो सारे ऑयल के अंदर होने चाहिए। तो तैयार है हमारा बहुत ज़्यादा टेस्टी लगने वाला Aam ka Achar. इस बार आप ऐसे ही मेरे तरीके से ज़रूर डालना ये Aam ka Achar. और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए ना तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करना।
Deep within, here we go.
मेरी वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को subscribe ज़रूर कर लेना।
But somehow I'm caught in the.